हरे कृष्णा, आप सबका इस सुंदर कहानी में स्वागत है। मुगलों ने जब श्रीरंगम मंदिर पर हमला किया तो राजा की बेटी राजकुमारी सुरथानी के साथ भगवान की मूर्ति भी दिल्ली के महल पहुँची। राजकुमारी छुपा कर ले गई थी। मंदिर के पुजारी और अन्य लोग दिल्ली जाकर राजा से भगवान की मूर्ति लौटाने की प्रार्थना करते हैं। राजा इजाज़त दे देता है, परंतु राजकुमारी मूर्ति से अलग नहीं होना चाहती थी। रात को जब वो सोती है तो पुजारी चुपके से मूर्ति ले जाते हैं। सुबह उठकर जब वो देखती है मूर्ति नहीं है तो बीमार पड़ जाती है। राजा परेशान अपनी बेटी की ये स्थिति सहन नहीं कर पाता और अपनी बेटी और सैनिकों के साथ श्रीरंगम जाता है। राजकुमारी मंदिर में मूर्ति देखते ही बेहोश हो जाती है और उसी क्षण उसके प्राण निकल जाते हैं। सब हैरान ये देख के कि उसके शरीर में से एक प्रकाश निकलकर मूर्ति में प्रवेश करता है। क्योंकि मुसलमानों में मूर्ति पूजा नहीं होती, इसलिए तुलुक्का नचियार नामक एक मंदिर है जो राजकुमारी की स्मृति में बनाया गया। आज भी उसकी भक्ति के चिन्ह इस मंदिर में है। यहाँ रोटी और मक्खन का भोग लगाया जाता है और रात को पालक का भोग लगाया जाता है। मूर्ति ने काली पोशाक पहनी हुई है और गर्म पानी से स्नान कराया जाता है। पोशाक चार पाँच बार बदली जाती है। पोशाक से जो जल निकलता है, उसको इरवदई तीर्थम कहा जाता है। मार्च के महीने में दस दिन तक ये उत्सव चलता है। तुलुक्का नचियार ट्रांसक्रिप्शन सर्विस, ये सेवा अर्जुना मंडपम को जाती है। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।